हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए लेके आई सिर्फ़ चावल के आटे से बनने वाला इतना ही टेस्टी और Healthy नाश्ते का रेसिपी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है और ये बच्चे बड़े सब बहुत ही शौक से खाएँगे। अगर आप एक बार सुबह नाश्ते में बनाए तो चलिए इसे बनाना फटाफट शुरू करते
इसके लिए हम यहाँ पर डेढ़ कप चावल की आटा इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर मैं कटोरी से मैंने पहले एक कटोरी लिया है और आधा कटोरी डालूँगी। तो आप कप से मापो तो यहाँ पर डेढ़ कप चावल की आटा। साथ ही यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और यहाँ पर हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। तब जाके हमारा जो चावल का आटा है ना, सॉफ्ट एकदम डो बनकर तैयार हो जाएगा। तो इसे हम एक सॉफ्ट डो तैयार करते हैं। तो लीजिए यहाँ पर आटा का डो हमने लगा दिया। चलिए अब इस डो को हम साइड में रख देते हैं और एक फीलिंग तैयार कर लेते हैं।
तो इसके लिए फ्रेंड्स एक बाउल में सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पर गाजर। तो यहाँ पर मैंने एक गाजर को इस तरह से ग्रेट करके लिया है और साथ ही यहाँ पर मैं डाल दिया है शिमला मिर्च। तो सब्ज़ियाँ आप आपकी पसंद के अनुसार डाल दीजिए, जो भी आपके घर में है सब्ज़ियाँ आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। और इसी के साथ मैं यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज को भी काट कर लिया है और यहाँ पर एक टमाटर भी डाल दिया है। तो सब्ज़ी मैंने यहाँ पर सारे लंबाई मैंने काट कर लिया है, आपको जैसे पसंद है उसी हिसाब से काट कर लीजिए। साथ ही यहाँ पर मैंने एक इंच अदरक को ग्रेट करके डाल दिया है। और इसी के साथ मैं यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्च डाल दिया है और एक पिंच यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल दिया है। साथ ही यहाँ पर मैं गरम मसाला पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। और यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है लास्ट में। बस नमक डाल के इसे हम इन सारे चीज़ों को अच्छी तरीके से मिलाना है। तो सारे सब्जियों को यहाँ पर मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे बेसन। तो बेसन यहाँ पर मैंने तीन से चार बड़े चम्मच बेसन लिया है। अगर कप से मापो तो यहाँ पर एक कप बेसन में डाला है, डाल दिया है। तो बेसन डालने के बाद आप क्या करना, थोड़ा सा पानी इसे में इस्तेमाल कर दीजिए ताकि हमारा जो बेसन है और सब्ज़ी है ना, आपस में अच्छे से मिल जाए। ज़्यादा पानी इस्तेमाल नहीं करें क्योंकि सब्ज़ियाँ भी काफ़ी ज़्यादा पानी छोड़ते और ये हमारा बेसन का बैटर बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए आगे की प्रोसेस देखते हैं। और अब हम चावल का आटा लेंगे और इसे हम दो भाग में पाक कर लेंगे और इसका हमें बड़ी बड़ी लैया बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बना लिया है दो। और आप एक लई लेंगे और इसे आप क्या करना, चावल की आटा या तो गेहूँ के आटे के साथ लपट के इसे हमें बेल लेना है। तो जैसे हम लोग रोटियाँ वगैरह बड़ा करके बेलते हैं ना, सेम इसी तरीके से तो मैं यहाँ पर एकदम बड़ा करके बेल लिया है। अब इस बेसन और सब्ज़ी का हम फीलिंग लेंगे और पूरा रोटी के ऊपर हम फैला देंगे। देखिए इसी तरह से बराबर से आपको फैलाने का। तो यहाँ पर मैं डाल दिया है। अब इसे हम इसी तरह से एक एक साइड करके मोड़ लेंगे। तो ये आप देख के समझ सकते हो। और इसे आप सावधानी से रोल कर दीजिए ताकि ये टूटे ना। देखिए, इसे रोल करने के बाद आपके साइड वाला जो हिस्सा है ना, इसके भी अच्छे से चिपका दीजिए। तो यहाँ पर मैं चिपका दिया है। तो सेम प्रोसेस में बाकी जो लई है ना, इसे भी बना लेते हैं। और इसका हमने यहाँ पर दो रोल बना लिया है। अब चलिए इसे हम स्टीम करेंगे।
और इसे स्टीम करने के लिए गैस पर हमने रख दिया है एक पैन और यहाँ पर पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। और अभी यहाँ पर मैं एक जाली वाला बर्तन लिया है, तो ये प्लास्टिक का है, अगर आपके पास स्टील का भी है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। हम यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लेंगे। ब्रश कर लिया है। अभी जो हमने रोल बना कर रखा था इस रोल को हम सावधानी से यहाँ पर डाल देते हैं। तो देखिए, तो इसके ऊपर मैंने रख दिया है और इसे कवर करके हम पंद्रह मिनट इसे स्टीम कर लेंगे। और पंद्रह मिनट बाद हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। टूथपिक या चाकू लेके आप चेक कर लीजिए। अगर टूथपिक का चाकू क्लीन निकाल रहे तो इसका मतलब है हमारा जो रोल है वो स्टीम हो गया है। और इसे हमने निकालने के बाद पूरी तरीके से हमने ठंडा कर लिया है। अब चलिए इसे काट कर दिखाते हैं। तो ये जो निकला है ना बाहर, वो कोई बात नहीं है, हमने जो बेसन का बैटर बना कर रखा था ये थोड़ा बहुत निकलते हैं। तो ये देखिए, ये कटने के बाद कितना अच्छा लग रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा Healthy है। आपने देखा होगा इसे बनाने में हमने एकदम ऑयल का भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा सारा चावल के आटे का नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। ये सब्जी से भरपूर है और ये बहुत ज़्यादा Healthy है। तो आप इसे ना गर्मा गर्म ऐसे भी खा सकते हो, या तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप क्या करें ना, कड़ी पत्ता और राई का तड़का लगा के भी आप खा सकते हो।
तो फ्रेंड्स, आज की इस Healthy Recipe कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए एंड लाइक कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.